नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा खास कार्यक्रम प्राइम डिबेट। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चुनाव दो हज़ार चौबीस में है, निकाय चुनाव नवंबर या दिसंबर में होने की पूरी पूरी संभावना है, पर हम देख रहे हैं कि जो राजनीतिक बिसात है वो उत्तर प्रदेश में बिछ चुकी है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि अगर केंद्र की कुर्सी तक पहुंचना है तो उत्तर प्रदेश को साधना बहुत जरूरी है और इसके लिए लगातार प्रयास होने शुरू भी हो गए हैं। सभी पार्टियां अपने अपने इस समय एजेंडे में लगी हुई हैं, रणनीति में लगी हुई हैं। तो मुख्य विपक्ष उत्तर प्रदेश में यानी samajwadiparty भी पूरी दमखम के साथ अब धरातल पर उतरने की तैयारी कर चुकी है, जिसका आज नज़ारा हम लोगों ने देखा लखनऊ की सड़कों पर। पैदल मार्च का प्रोग्राम था, कार्यक्रम था, सपा कार्यालय से विधानसभा तक कार्यकर्ता, विधान परिषद सदस्य, विधायक सभी एकजुट होकर एक मार्च के तहत, एक व्यवस्था के तहत सरकार की कमियों को बताते हुए जा रहे थे, पर उनको वहीं रोक दिया गया। और रोकने के बाद देखा गया कि अखिलेश यादव जो कि सपा प्रमुख हैं, उन्होंने एक अलग तरह का विधानसभा सत्र वहीं रोड पर ही शुरू कर दिया। हालांकि प्रशासन का कहना था कि अनुमति नहीं ली थी और अनुमति नहीं लेने के बावजूद हमने उनको एक रूट निर्धारित किया और रूट निर्धारित पर वो जाने तैयार नहीं थे और उन्होंने धरना प्रदर्शन रोड पर ही करना शुरू कर दिया। खैर जो भी रहा, पर एक गूंज जरूर रही कि samajwadiparty अब निकाय चुनाव को लेकर और चौबीस चुनाव को लेकर तैयारियां अपनी पुख्ता करती नजर आ रही है। तो वहीं प्रसपा प्रमुख शिवपाल सिंह यादव ने एक अलग बयान देकर एक अलग राजनीति की बिसात शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में हम तीसरे मोर्चे में शामिल नहीं होंगे। samajwadiparty से नीतीश कुमार की नज़दीकियों के चलते हम नीतीश कुमार को अपना समर्थन नहीं देंगे, क्योंकि माना जा रहा था कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में नीतीश कुमार प्रयागराज की महत्वपूर्ण सीट यानी फूलपुर से चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसे कि सूत्र बताते हैं। अब आने वाले समय में नीतीश कुमार को क्या यहाँ पर हासिल होगा, जिस मोर्चे की वो सपना सजे हुए हैं वो मोर्चा कहाँ तक स्थापित होगा, ये भी देखने वाली बात है। तो वहीं कांग्रेस पार्टी इसमें भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से अपने आप को स्थापित करने में लगी हुई है। जो जमीन खो गई थी कांग्रेस की, वो तलाशने का काम यहाँ पर शुरू हो गया है। महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है और निश्चित रूप से अब चूंकि चुनाव की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं, इस तरह के धरातली संघर्ष बहुत जरूरी है। कुछ बयान सुनते हैं, फिर इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
बिना पब्लिक व्यवस्था को, लोक व्यवस्था को भंग किए उस कार्यक्रम को निर्विघ्न संपन्न करने की व्यवस्था देने का दायित्व प्रशासन का है। प्रशासन उसके तहत ही अपने कार्रवाई को आगे बढ़ाएगा। उन्होंने अगर परमिशन मांगी होगी तो ज़रूर जो भी उनके लिए सरल और सुरक्षित मार्ग होगा प्रशासन ने वो उनको उपलब्ध कराया होगा। मुझे लगता है samajwadiparty से ये उम्मीद करना कि वह किसी नियम को माने, किसी शिष्टाचार को माने, ये एक कपोल कल्पना ही कही जा सकती है।
तो मार्च का नाम दे करके फोटो सेशन कर रही है, वह जनता के हितों से जुड़ा हुआ है ही नहीं। अगर जनता के हितों से जुड़े हुए किसी मुद्दे पर चर्चा करना है तो सदन में करनी चाहिए, जो कार्रवाई का हिस्सा बनेगा। ये तो मीडिया के लिए निश्चित तौर से समाचार हो जाएगा, उनका फोटो दिख जाएगा, उनके विधायकों का फोटो दिख जाएगा और जनता को परेशानी हो जाएगी। अगर वो जनता को परेशानी से मुक्त रखना चाहते हैं, जनता की परेशानी को दूर करना चाहते हैं, तो किसी भी मुद्दे पर सदन में आकर के चर्चा करें, सरकार चर्चा के लिए तैयार। श्री अखिलेश यादव जी और उनकी पार्टी इस समय बेरोजगारी की स्थिति में है। सत्ता से उनको जनता ने बेदखल कर दिया है और अभी कोई दूर दूर तक उनके कहीं आसपास सत्ता के निकट आने की संभावना नहीं है।
कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि भारत जैसा ग्रामीण देश में दूध पर, दही पर, घी पर जी एस टी लग जाएगी। और न केवल जी एस टी लगाई है बल्कि खाने पीने की चीजें लगातार महंगी होती जा रही हैं। और जो इन्होंने सपने दिखाए थे नौकरी और रोजगार के, आज जो संसाधन सरकार को जुटाने चाहिए थे वो संसाधन नहीं जुटा पा रहे हैं। बड़े पैमाने पर बेरोजगारी बढ़ी है, रोजगार छीने जा रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन कर करके जो संविधान ने अधिकार दिए पिछड़ों को, दलितों को, गरीब को, वो भी अधिकार छीने जा रहे हैं।
राजधानी क्षेत्र में धरना प्रदर्शन इत्यादि के लिए माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा भी स्थान निर्धारित है। इसके बावजूद राजनीतिक दल द्वारा उस रास्ते से जाने की जिद की गई जिसको जिसके लिए आवश्यक पुलिस प्रबंध किए गए थे। स्थानीय स्तर पे बंदरिया बाग चौराहे पे उपरोक्त दल के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया तथा उसके बाद से सभी लोग अपने गंतव्य स्थान पे चले गए। मौके पे शांति व्यवस्था बनी हुई है।
तो महत्वपूर्ण विषय है और विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं। हालांकि बी जे पी प्रवक्ता का भी इंतजार हो रहा है, आपको मेहमानों से रूबरू करा दूं। प्रवक्ता सपा के रूप में नितिन भाई अपना पक्ष रखेंगे, आपका बहुत धन्यवाद। मोहम्मद अखलाक जी अपना प्रसपा के रूप में पक्ष रखेंगे, इमरान लतीफ़ भाई आम आदमी पार्टी के रूप में अपना पक्ष रखेंगे और बन्नी त्यागी कांग्रेस के प्रवक्ता के रूप में अपना पक्ष रखते नजर आएंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जो यहाँ पहले जो हमारा सवाल रहेगा नितिन भाई से रहेगा। नितिन भाई, कुछ समय बाद जरूर, पर सरगर्मी बड़ी है। जो अब तक सोच रहे थे कि संघर्ष होगा, शायद संघर्ष की शुरुआत हो चुकी है, पर प्रशासन का कहना है कि संघर्ष की शुरुआत तो कर ली है, पर यात्रा के पहले अनुमति नहीं ली पैदल मार्च, और यहाँ पर सपा के लोगों से नियम कायदे की उम्मीद करना बेमानी है।
गौरव जी धन्यवाद, आपने कम से कम माना कि samajwadiparty संघर्ष कर रही है।
अरे मैं तो मानता हूँ भाई, अब जब संघर्ष का तो बोलना ही पड़ेगा।
आ, निश्चित रूप से देखिए, लोकतंत्र की कुछ अपनी मर्यादा होती है और samajwadiparty हमेशा लोकतंत्र की उस मर्यादा का पालन करती थी, करती रहे, करती रहेगी।
जी जी जी
कोई भी सरकार का गठन होता है तो निश्चित रूप से विपक्ष को एक समय दिया जाता है कि सरकार एक समय तक काम करे और छह माह का मिनिमम तीन माह का समय होता है। और इसके बाद से जब सरकार के उस कार्यकाल की समीक्षा की जाती है, जो जो जन कल्याण के कार्य होते हैं उसमें सरकार की तारीफ भी होती है और जहां जन विरोधी काम होते हैं उसका विरोध होता है।
जी।
तो अब जब लगभग छह माह बीत गए दूसरे कार्यकाल के योगी टू पॉइंट जीरो के, और देखा कि लगातार पहले कार्यकाल से ज्यादा भ्रष्टाचार बढ़ा है, महिलाओं से जुड़े हुए अपराध बढ़े हैं, बेरोजगारी की इंतहा हो गई है, महंगाई अपने चरमोत्कर्ष की ओर बढ़ रही है, तो निश्चित रूप से जो विपक्ष का कर्तव्य होता है वो काम samajwadiparty करेगी।
हम्म जी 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 हम्म
और आदरणीय हमारे नेता अखिलेश यादव जी, जो कि नेता विरोधी दल भी हैं, और यहाँ कोई भी गैरकानूनी काम नहीं किया गया।
जोड़ लो जोड़ो जी,
और ये भारतीय जनता पार्टी के और प्रशासन के लोग जिस तरीके से पब्लिक को गुमराह, निश्चित रूप से विधानसभा अध्यक्ष से बड़ा कोई पद तो मुझे नहीं लगता इसके अंदर होता है।
जी तो मगर अनुमति लेनी चाहिए, अनुमति लेनी चाहिए आप ही। जी हम्म
और ये बाकायदा आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने विधानसभा अध्यक्ष से मिल करके उनको अपने पूरे कार्यक्रम की जानकारी दी।
हाँ। हाँ।
लगातार हमारा घोषित कार्यक्रम था कि चौदह तारीख से samajwadiparty के विधायक क्रमिक अनशन पर रहेंगे, शांतिपूर्ण तरीके से धरना जो हमारा प्राथमिक अधिकार है, उस कार्यक्रम के तहत पहले दिन से ही भारतीय जनता पार्टी और उस सरकार के हाथ पांव फूल गए और पहले दिन से इस तरीके से कार्यक्रम चलाए गए, दमनात्मक कार्यक्रम चलाए गए और पार्टी से अनुरोध किया गया।
हाँ। हम्म जी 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 जी
हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी ने सरकार की उस परिस्थितियों को समझा और उन्होंने अपनी कॉल दी कि मैं दो किलोमीटर, मात्र दो किलोमीटर भी नहीं है उनके घर से पार्टी कार्यालय samajwadiparty से विधान भवन, और चूंकि नेता विरोधी दल है, उनका अधिकार है विधानसभा में जाना, वो पैदल जाएंगे, गाड़ी से जाएंगे और जनता की आवाज को कैसे बुलंद करना ये अपना लोकतंत्र का तरीका होता है।
जी हम्म जी हम्म हम्म जी
और उस तरीके का इस्तेमाल करते हुए शांतिपूर्ण तरीके से पार्टी कार्यालय से सिर्फ और सिर्फ अपने विधायकों के साथ उनको विधान भवन जाने का कार्यक्रम कार्यक्रम था।
हम्म हम्म जी
लेकिन जिस तरीके से देखा गया कि आज पुलिस और पी एस सी और तमाम सारे और रैपिड एक्शन फोर्स जैसी फोर्सें मतलब हजारों की तादाद में लगाई गई और इस तरीके से किलेबंदी की गई, बंदरियाबाग चौराहे को तीन तीन जगह से बैरिकेड करके सील कर दिया गया।
जी जी
इसकी कभी कल्पना नहीं की जा सकती। भाई क्या बिगाड़ रहे थे वो, जनता को संबोधित करते हुए या संबोधित करते हुए पैदल अपने विधायक साथियों के साथ, ऐसा तो था नहीं कि आम जनता को लेकर विधान भवन में घुस जाएंगे।
जी
निश्चित रूप से उनका कार्यक्रम था कि दस बजे हम अपने कार्यालय से निकलेंगे, पैदल मार्च करते हुए जनता की आवाज को बुलंद करते हुए, जो लोकतंत्र में तरीका होता है, और विधान भवन में जाएंगे, सदन के अंदर अपनी बात को रखेंगे।
जी जी हम्म जी जी जी
लेकिन सरकार इतना भयभीत हो जाएगी, सरकार इतनी गैर जिम्मेदार हो जाएगी, सरकार को लोकतंत्र पर से बिल्कुल विश्वास उठ गया है कि आखिर कोई आतंकी संगठन आ रहा है, इस तरीके की तैयारी की गई।
हम्म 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 हम्म
मतलब आप लोकतंत्र में जनता की आवाज उठाने के जो भी तरीके हो सकते हैं, अब भारतीय जनता पार्टी ने तय कर लिया है कि उसका कोई भी तरीके को किसी भी तरीके से हम दमन करने को पूरे सारे हथकंडे अपनाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
लोकतंत्र में यही तरीके होते हैं। सबसे पहले होता है कि हम धरना देंगे, ज्ञापन देंगे, प्रदर्शन करेंगे, और क्या तरीका हो सकता है?
हम्म जी जी
सदन में सदन की मैं अपनी बात को रखेंगे।
जी
अंततः samajwadiparty के विधायक आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में, नेता विरोधी दल के नेतृत्व में पार्टी मुख्यालय से विधान भवन की तरफ कूच करते हैं और मुश्किल से चार सौ मीटर भी नहीं चलने दिया गया।
हम्म ठीक जी
तीन तीन बैरिकेड्स लगा करके, हजारों की संख्या में पुलिस वालों को लगा करके पूरी तरीके से रास्ते को ब्लॉक करने का काम किया गया और मजबूरन नेता विरोधी दल को अपने विधायकों के साथ सड़क पर ही सदन बनाने का काम किया गया और जनता को वहीं संबोधित किया गया और अंत में राष्ट्रगान से शुरू, वंदे मातरम से शुरू किया गया सदन को, राष्ट्रगान से सदन की समाप्ति की गई और जनता को संबोधित एक ज्ञापन देकर के हम लोगों को मजबूरी रास्ते, दूसरे रास्ते को चुनना पड़ा।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म जी
अगले दिन से सदन की कार्यवाही में हिस्सा लिया जाएगा और जिस तरीके से इतना छोटा सा सदन बुलाना और किसी भी तरीके की चर्चा न कराना, ये लोकतंत्र में क्या दर्शाता है?
जी हम्म
आप सदन बुलाएंगे, दो दिन का तीन दिन का सदन बुलाएंगे, सदन में आज का दिन चूंकि शोक सभा के नाम गया, कल से आपने सदन स्थगित कर दिया है, कितने दिन सदन चलाएंगे?
जी जी
लगातार कल भी विधानसभा अध्यक्ष से मिलकर के आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा था कि किसी भी दल की महिला महिला विधायकों को बोलने का पूरा मौका दिया जाए, क्योंकि महिलाओं से जुड़े हुए बहुत सारे, लेकिन ना लोकतंत्र को पूरी तरीके से भारतीय जनता मानना ही नहीं, पार्टी मानना नहीं चाहती।
जी जी जी
ये पूरी तरीके से सामंतवादी व्यवस्था की तरफ आगे बढ़ने का काम कर रही है।
जी
मेरा तो ये मानना है कि अब भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से, जैसा कि इनका इतिहास रहा है, इनका मदर संगठन आर एस एस जो है, ये ना तो लोकतंत्र को मानते हैं, ना इस संविधान को मानते हैं, ना तिरंगे को मानते हैं।
जी हम्म जी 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 जी
और ये बहुत आसानी से आ चुकी सत्ता में भावनाओं को भड़का करके, धार्मिक उन्माद को भड़का करके और प्रदेश की जनता को किसी तरीके से गुमराह करके ये दूसरी बार सत्ता में काबिज हुए।
जी जी ठीक।
लेकिन जो उसका मूल उद्देश्य होता है कि राज्य कल्याणकारी संस्था है और ये उत्तर प्रदेश में या देश में जो भी सरकार होती है उसका मूल उद्देश्य होता है कि प्रदेश की जनता का कल्याण करना।
ठीक
लेकिन इन्होंने प्रदेश की जनता का कल्याण न करके चंद पूंजीपतियों के कल्याण की योजनाएं बनाना शुरू कर दिया है और आम आदमी पूरी तरीके से भय, भूख और भ्रष्टाचार से अकुलाया हुआ है, बहुत परेशान है।
हम्म जी ठीक जी
आज किताबें तक स्कूल में उपलब्ध नहीं कराई जा सकती, मिड डे मील के बच्चों से बर्तन मंजवाने का काम हो रहा है। आज गौ, ये इतने बड़े गौ भक्त होने की बात करते हैं, आज लगातार देख रहे हैं किस तरीके से महामारी आ रही है पशुओं के साथ और गायों की मौत हो रही है और उनको ट्रैक्टर ट्रालियों से घसीटा जा रहा है और चीतों को हवाई यात्रा कराई जा रही है।
हम्म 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 हम्म
आखिर संदेश क्या देना चाहती है भारतीय जनता पार्टी, ये मैं जानना चाहता हूँ।
ठीक है ठीक है। अभी भाजपा वाले जुड़े नहीं है, जुड़ने वाले उसकी चर्चा होगी। प्रवक्ता प्रसपा हमारे साथ इखलाक भाई मौजूद हैं। इखलाक भाई, पार्टी के नेता ललन राय ने महत्वपूर्ण बयान दिया। उन्होंने कहा कि हम नीतीश कुमार को समर्थन नहीं देंगे। और ऐसा प्रमुख की जो आपके प्रसपा के प्रमुख हैं उनकी रजामंदी से चर्चा की गई कि नीतीश कुमार की लगातार नज़दीकियां वो अखिलेश यादव से बढ़ रही हैं और माना जाता है कि नीतीश कुमार प्रयागराज की फूलपुर सीट से चुनाव भी लड़ सकते हैं, ऐसा सूत्र बता रहे थे। तो क्या मानते हैं जो यहाँ पर सीट मांगकर जो अखिलेश यादव ने जो दरार को कम करने का प्रयास किया था, उस पर भी शिवपाल सिंह यादव ने कहा है कि उनको सीट नहीं मांगनी चाहिए मेरे लिए। क्या मानते हैं कि खाई पटने का नाम नहीं लेगी, यानी यदुकुल पुनर्जागरण मिशन ने जो शुरू किया है वो samajwadiparty को नुकसान देने के लिए शुरुआत कर चुका है, क्या मानते हैं?
<clears throat> देखिए गौरव भाई, सबसे पहले तो जो बयान आपने कहा कि हमारे नेता आदरणीय लल्लन राय साहब ने कही है, तो जो देखिए बयान होगा वो आखिरी बयान राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का होगा, हमारी पार्टी का होगा।
जी जी जी
बेशक वो हमारी पार्टी नहीं नहीं बिल्कुल उन्होंने बयान दिया है तो कहीं ना कहीं बयान बात हो के दिया है, मगर जो आखिरी फैसला होगा वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का होगा कि वो किसके साथ जा रहे हैं।
पर रजामंदी तो होनी चाहिए भाई, रजामंदी तो होगी होगी। जी हम्म जी तो फिर डेट देंगे क्या? फिर डेट देंगे
देखिए डेट, उसे आप डेट कहिए या उसको आप डेट कहिए या फिर वो प्यार कहिए जो सम्मान चाह रहे थे, या तो वो कह सकते हैं।
नितिन भाई, आप फिर डेट लेंगे क्या? जी हम्म
और आपने
तो भाई एक तरफा रही है, सम्मान ले लीजिए आप, अपमान की घोषणा करें
ये आप हमसे कह रहे हैं गौरव भाई एक तरफा रही है, एक तरफ तो samajwadiparty हम लोग को अपमानित का लेटर दे रही थी, इससे पहले तो हम लोग को अपमानित का लेटर दे रही थी ना गौरव भाई, किस तरीके से हम लोग को आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब को अपमान का लेटर दिया,
तो वो तो मुस्कुरा रहे देख के आपको। जी तो शिवपाल सिंह तो शिवपाल जी बोल तो चुके हैं कि जो है हम उनको हमारे लिए सीट नहीं मांगनी चाहिए थी।
उन्होंने सही कहा, क्या जरूरत थी भाई।
अच्छा
एक तरफ आप कहेंगे जहां आपको सम्मान मिले वहां चले जाइए, दूसरी तरफ आप कहेंगे कि ये विधानसभा में आप अगली सीट पे बैठिए।
जी
अगर सम्मान तो दिया, बहुत सम्मान दिया, इनको अपना विधायक माना शिवपाल साहब को samajwadiparty ने, नेता प्रतिपक्ष भी बना दिया था samajwadiparty ने, अखिलेश यादव साहब ने इनको चुनाव में बहुत अच्छे तरीके से सहयोग भी किया।
जी जी जी
क्या सम्मान दिया भाई, आखिर कुछ सम्मान samajwadiparty ने दिया, आखिर बहुत इंतजार किया आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब ने, उनका परिवार था samajwadiparty, क्या सम्मान देने का काम किया है तो आप भी बेहतर जान रहे हैं।
जी जी जी
एक तरफ मैंने अभी आपसे कहा कि एक लेटर देते हैं कि जाइए लेटर लीजिए, आपको जहां जाना है जाइए, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि विधानसभा में हम आपको सम्मान दिलाएंगे।
जी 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 जी
हमारे नेता इतने कमजोर नहीं हो गए हैं कि किसी और को उनको सम्मान दिलाने की जरूरत पड़े।
हम्म जी
और देखिए देश आज जो धरना samajwadiparty ने किया वो लोकतांत्रिक देश है, देखिए सबको अपने विचार रखना चाहिए और धरना देना चाहिए।
मत बैठा लेना कहना वहीं से देखो।
और जो डिमांड जनता की थी उत्तर प्रदेश की कि samajwadiparty रोड पे आए, तो ये आई आज।
मुझे लगता है।
ठीक है
और आज थोड़ी सी झलक वो दिखी samajwadiparty के, जो आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब के नेतृत्व में हुआ करती थी, आदरणीय मुलायम सिंह यादव साहब के नेतृत्व में हुआ करती थी, स्वर्गीय भगवती सिंह के नेतृत्व में हुआ करती थी, राजेंद्र प्रसाद वर्मा स्वर्गीय जी के नेतृत्व में हुआ करती थी।
जी जी, अच्छा ठीक है जी
तो थोड़ी झलक दिखी और दिखनी चाहिए अगर आप राजनीतिक दल हैं।
जी। ये जगल ये झलक आपकी कब देखेगी भाई प्रसपा वालों की?
हमारी झलक तो आप दो हज़ार सत्रह से देख रहे हैं।
अच्छा
आज भी हमारे नेता आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब यदुकुल पुनर्जागरण मंच पे एटा में हैं।
जी
कल भी हम लोग लखनऊ में कई जगह जाने का काम किया था।
जी
लगातार अगर कोई उत्तर प्रदेश में नेता है जो जनता के बीच जा रहा है, वो आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब हैं, जो लगातार चौबीस घंटे जनता के बीच में रहते हैं और जनता के कामों के लिए लगे रहते हैं।
जी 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 अब तो अब तो नितिन भाई बताएंगे। ठीक है ठीक है। संतोष भाई हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी जुड़ चुके हैं। संतोष भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका। संतोष भाई, यहाँ पर samajwadiparty द्वारा प्रदर्शन हुआ, धरना दिया गया और देखा जा रहा था कि क्या माना जाए कि धरातल पर संघर्ष के लिए samajwadiparty तैयार हो चुकी है और काफ़ी समय बाद वो सक्रियता नजर आई जो samajwadiparty की एक पहचान रही है लड़ने की। शुरुआत हो चुकी है चौबीस चुनाव को लेकर, क्या मानते हैं आप?
देखिए गौरव जी, samajwadiparty के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और वो अपनी पार्टी को लेकर के जो आयोजन करना चाहे उनका संवैधानिक अधिकार है।
हम्म जी।
सड़क पे, रोड पे आकर के क्या आंदोलन कर रहे हैं, उसका क्या रोड मैप है, क्या वो किस किस मुद्दे को लेकर के सड़क पे आंदोलन करने आए हैं।
जी।
देखिए, प्रदेश की जनता समझदार है, देश की जनता समझदार है, किसी को कुछ समझाने की जरूरत नहीं।
जी। अच्छा।
भगवान उनको सद्बुद्धि दें और और samajwadiparty की जो दशा और दिशा है उसको सही रास्ते पे ले जाने के लिए उनको भगवान ज्ञान दे, बुद्धि दे।
हम्म हम्म
यह समय है हम लोग के लिए विकास के लिए, विकास के बारे में चर्चा करने का। यह समय है विकास की नीतियों को लागू करने का।
हम्म
योगी जी के नेतृत्व में हमारे पच्चीस करोड़ जो आबादी है उत्तर प्रदेश की, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम उस पर चर्चा करने बैठे हैं, हम उस पर हम उसको लेके आगे बढ़ने वाले। देखिए, ये लोग दिखावापन, ये लोग का ये ये सारी चीजें नाटक नौटंकी, ये कहीं जाने वाला नहीं है।
अच्छा।
ये ये सब लोग जो है, ये सब लोग जो जितनी रोड पे जो लोग दिखाई दे रहे हैं आपको आदरणीय अखिलेश जी के नेतृत्व में, सबको मालूम है एक पदयात्रा कर रहे हैं और एक जो है अभी सड़क पे, सब ये देखा देखी एक दूसरे की, इनके बीच में ही कंपटीशन होड़ लगा हुआ है कि किसका घोड़ा सबसे आगे।
हम्म अच्छा।
अरे भाई, घोड़ा सबसे आगे जब आ, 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 घोड़ा लायक घोड़ा हो तो दौड़ाइए तो समझ में आता है।
अच्छा।
यहाँ तो घोड़ा के चारों पैर में जो है बहुत बड़ा घाव लगा हुआ है, वो घाव पहले ठीक कर लें।
हाँ। अच्छा।
वो चाहे घाव शिवपाल जी दिए हो, वो घाव घाव चाहे राजभर जी दिए हो, वो घाव चाहे प्रदेश की जनता ने दिया हो, वो घाव पहले सही कर ले, तब घोड़े को जबरदस्ती दौड़ाना।
हम्म अच्छा।
मैं कल भी आपके वहां डिबेट में परसों बैठा था तो ये बात कर रहा था कि देखिए, जबरदस्ती किसी को नेता बनाने पे तुले हैं आप लोग, और जबरदस्ती किसी को यह यह साबित करना चाहते हैं कि नहीं संघर्ष करके रोड पे आंदोलन करके तो कोई मुद्दा हो।
अच्छा। नहीं, किसकी बात कर रहे हैं? अगर ये बात संतोष भाई किसके लिए कह रहे हैं ये बात?
मैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ? पूरे देश में तीन पुत्र ऐसे हैं जिनकी चर्चा मैं पहले भी किया हूँ, अब भी किया हूँ।
अच्छा।
आदरणीय अखिलेश जी, आदरणीय राहुल जी और हमारे मुंबई में जो है आदरणीय आदित्य ठाकरे जी,
हाँ।
अच्छा।
ये ये लोग जो है ये संघर्ष से आए हुए लोग नहीं है।
हाँ। हम्म।
संघर्ष की बात अगर होती तो मैं एक तरह से सहमत हो जाता, अपने प्रवक्ता जो है मोहम्मद साहब उनसे हो जाता, शिवपाल जी को संघर्ष से मान लेता कि चलिए संघर्ष करके वो आए हैं।
हम्म।
बाकी इसमें ऐसा कोई नेता है ही नहीं है जो संघर्ष पैदा संघर्ष से पैदा हुआ और संघर्ष करके आया।
जी।
ये तो बस बाप ने, बाप की जागीर जो है, बाप ने जो इनको सौंपा है उसी को आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन बीच में ये सारी कड़ियां टूट गई, एक दूसरे से सब लोग अलग हो गए।
हम्म। अच्छा।
तो इन लोगों नेता से बहस होता तो समझ में आता, जो जो संघर्ष करके नेता आया होता, जो जमीन से जुड़ करके जो आया होता।
हम्म। आम आदमी पार्टी की क्या राय है भैया आपकी?
ने, नेता
आम आदमी पार्टी वाले क्या राय है आम आदमी पार्टी के बारे में?
देखिए, आम आदमी आम आदमी पार्टी का केजरीवाल जी का मैं वक्तव्य सुन रहा था कि भाई इतना घोटाला, हमको शराब वाले घोटाले में क्यों नहीं पकड़े, और कोर्ट बार बार हमसे सवाल करता है कि कोर्ट कहता है कि भाई इसमें दोषी कहाँ है, सत्य सत्येंद्र जैन तीन तीन बार कोर्ट ने पूछा।
हाँ। हम्म।
अरे भाई कोर्ट ने तीन तीन बार क्यों पूछा? कोर्ट को इजाजत, कोर्ट कोर्ट तो सीधे डिसीजन दे देती, कोर्ट दे देती फैसला कि भाई सत्येंद्र जैन को बेगुनाही को छोड़ दिया जाए। कोर्ट कोर्ट के ऊपर प्रश्न उठा रहे हैं आप।
हाँ।
तो आम आदमी पार्टी अमितुल्लाह खान को गिरफ्तार हो गए,
हम्म। हम्म।
ये सिसोदिया जी का अलग मैटर चल रहा है।
हम्म।
अब केजरीवाल साहब झूठ झपाटा बोल के देश को गुमराह करने की राजनीति, अगले अब ये होने वाला है, अब ये ई डी छापा मारेगा और वो छापा मारेगा।
लेता हूँ इमरान भाई। जी। जी।
अरे भाई आप अगर पाक साफ हो, अगर आप सही हो तो क्यों आप इतना डरते हो?
जी। जी।
अब देश के सामने हो, पूरा दुनिया देख रहा, पूरा देश, कोई कार्रवाई होगी सरकार ने करवा दिया, कोई कार्रवाई हुई मोदी ने करवा दिया, कोर्ट का फैसला आया मोदी ने करवा दिया, सड़क पे आंदोलन कर रहे हैं मोदी साहब कर रहे हैं, मंदिर मोदी ने बनवा, सारा चीज जितना चीज मस्जिद टूट गई मोदी साहब ने तोड़वा दिया, फलाने।
हाँ। हाँ। <laughs> ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक। जी। हाँ।
अरे भाई मोदी साहब और भारतीय जनता पार्टी सरकार है और सरकार में रहती है तो जनहित के मुद्दों को लेकर के काम करती है।
हाँ। जी।
और सड़क पे जो आंदोलन करने वाले लोग हैं, प्रदर्शनकारी लोग हैं, समाजवादी के लोगों का वक्तव्य आज मैं सुन रहा था, मुझे बड़ी पीड़ा हुई।
हाँ। अच्छा।
आप ऐसे मुद्दे को लेकर लड़ रहे हैं जिस जिस मुद्दे को लेकर के, आपकी बातों को लेकर के, संघर्षों को उत्तर प्रदेश की और देश की जनता ने नकार दिया है।
अच्छा।
उन्नीस में चुनाव हुआ, मोदी जी प्रचंड बहुमत से सरकार में आए। योगी जी चुनाव हुआ तो दो हज़ार बाईस का चुनाव हुआ, प्रचंड बहुमत से। जब आपको बार बार धक्के देकर के यहाँ की जनता आपको भगा रही है, आपके गुंडागर्दी से, आपके भूमाफियागिरी से, आपके आपसे लोगों लोग त्रस्त हो गए थे, आपके घोटालों से त्रस्त हो गए थे।
ठीक। हाँ। ठीक है, ठीक है। जी। जी।
लोगों ने विकल्प चुना है, अच्छी सरकार चल रही है, चलने दीजिए, बेमतलब का हाथ पैर चलाने से कोई फायदा है नहीं।
ठीक। ठीक। ठीक है।
और गौरव जी मैं तो कहता हूँ आम आदमी पार्टी को बड़ा ललक है इस समय।
जी।
देखिए आम आदमी पार्टी के जो हमारे नेता हैं आदरणीय केजरीवाल जी, केजरीवाल जी के बारे में मैं ज्यादा बोलूं इससे पहले दुनिया जानती है।
अच्छा, जल्दी बोलिए, जल्दी, समय कम है, अंतिम। जी।
ये राजनीति कर लेना अलग विषय है, जमीन से जुड़ के करना अलग विषय है।
हम्म। हाँ, तीसरी बार मुख्यमंत्री बन गए भाई।
उन्होंने अन्ना जी को तो बख्शा नहीं, अन्ना जी बेचारे जिनके जिनके अन्ना जी जिनके जिनके मार्गदर्शन में पूछते थे ये कुर्सी क्या होती है, नेता कुर्सी पे जाके चिपक क्यों जाता है, राजनीति करने वाले चोर बदमाश होते थे, राजनीतिक व्यक्ति को ये देख करके भागते थे, ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए।
जी। जी। अच्छा। जी।
बताइए, जा करके गुजरात में बोलते हैं हमको सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है, और वहां से आते हैं तो इसके पहले का बयान देखिएगा तो बोलते हैं कि भाई हम गुजरात में जाते हैं वहां की सरकार हमको सिक्योरिटी प्रोवाइड।
हम्म
ये सब नाटक नौटंकी जुमलेबाजी ये और कहीं जाकर के करें।
ठीक है ठीक है ठीक है
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश की सभ्यता संस्कृति संस्कृति के साथ साथ डेवलपमेंट का काम कर रही है।
जी ठीक है। इमरान भाई हंस रहा है आपकी बात पर
पूरी दुनिया की नजर है गौरव जी, इनके इनके साथ इनके साथ कोई
भाई। आम आदमी प्रवक्ता इमरान भाई आपकी बात पर हंस रहा है भाई। संतोष भाई
भाई आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता बैठे हैं, जवाब दें।
हंस रहे हैं भाई, हंस रहे हैं, जवाब लेता हूं उनसे। इमरान भाई अपनी बात पूरी करिए, फिर प्रवक्ता कांग्रेस को लेता हूँ। बताइए जी, आवाज़ नहीं आ रही, बोलिए जी,
आवाज आवाज आ रही है क्या?
बोलिए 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 इमरान भाई बोलिए जी
मैं कह रहा था कि अभी संदीप भाई की बातों का भी जवाब देता हूँ और जिस मसले पे आज की डिबेट है उस पर samajwadiparty का
वाला जोड़ा।
जी
जो संघर्ष आज से शुरू हो रहा है उस पर भी बात करते हैं कि कम से कम एक बात मैं कहूंगा कि बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते।
जी हाँ, अच्छा देर कर दी।
शायद शायद ये काम अगर पिछली सरकार के दरमियान किया गया होता, अगर
नितिन भाई मुस्कुरा रही है आपकी बात पे भाई, अच्छा गाना गाए हैं, बताइए।
नितिन भाई भी जवाब देंगे।
हम्म
और अगर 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 मजबूत विपक्ष के तौर पे, एक लड़ाकू विपक्ष के तौर पे इन्होंने पिछली जो भारतीय जनता पार्टी के पांच साल का कार्यकाल था अगर उसमें काम किया होता, अपनी विपक्ष की भूमिका ईमानदारी से निभाई होती, तो शायद एक बार फिर से उत्तर प्रदेश की जनता को इतना बड़ा सरकारी तांडव न झेलना पड़ता हर सेक्टर में।
हाँ जी, हम्म हम्म अच्छा, तो आप भी चाहते हैं इनकी सरकार आ जाए सपा की?
नहीं, देखिए, एक बात तो जो, जो बात ईमानदारी वाली है, जो बात व्यवहारिक बात यह है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव लड़ा गया, कहीं ना कहीं samajwadiparty सबसे प्रमुख विपक्षी पार्टी के सदन में भी देख लें, सड़क पर भी देख लें और संगठन के एतबार से भी देख लें, तो उत्तर प्रदेश के अंदर हम सब छोटी पार्टी हुआ करते थे।
हाँ अच्छा जी अच्छा।
लेकिन अब परिवेश बदल रहा है, अब समीकरण बदल रहे हैं।
अच्छा
जिस तरीके से गुजरात के अंदर परिणाम आने की उम्मीद है, जिस तरीके से पंजाब के अंदर जो परिणाम आया है, उसको पूरे देश के अंदर आम आदमी पार्टी को हर तरीके से मजबूत करने का काम किया है।
अच्छा जी
लेकिन अगर पिछली बार samajwadiparty ने अपनी भूमिका को ईमानदारी से निभाया होता, उनके नेता ने कीचड़ से बाहर निकलकर, ए सी रूम से बाहर निकलकर, अगर समाजवादी अगर samajwadiparty को जमीन
जी जी भाई ये एसी रूम वाली बात क्यों करते भाई? राजभर जी भी करते, आप भी करने लगे, क्या बात है भाई? एसी रूम निकलते तो है एसी से भाई
ये सब ई रिक्शे में घूमते हैं, झोपड़ी में रहते हैं।
नहीं, अगर मैं करूं तो शायद एक बार सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन अगर उनके सहयोगी जो उनके साथ में रहे, अगर वो इस बात पर सवाल करते हैं, ये सवाल इस नाते उठता है कि आजमगढ़ का चुनाव, जो आजमगढ़ की सीट उनकी परंपरागत सीट हुआ करती थी, वो सिर्फ इस नाते
जी। हम्म
हार गए कि अखिलेश यादव जी ने वहां समय नहीं दिया, मौसम बहुत खराब था, शायद बारिश ज्यादा थी या गर्मी ज्यादा थी, इस नाते वो नहीं निकल पाए।
अच्छा,
तो जो भी रीजन रहा वो बेहतर समझते होंगे, गर्मी ज्यादा थी तो इस नाते वो एक अपनी परंपरागत सीट हार गए।
दिल्ली गए थे भाई, दिल्ली गए थे।
तो कहीं ना कहीं ऐसी वाली बात सामने आती है।
हम्म जी।
लेकिन ठीक है, अब आ, किया है, शुरुआत की, अच्छी बात है। ये लोकतंत्र की मजबूती के लिए बहुत बेहतर रहेगा कि विपक्ष जितना मजबूत रहेगा लोकतंत्र उतना मजबूत होगा।
हम्म अरे आप आप उत्तर प्रदेश में कहाँ ठहरेंगे बताइए?
और हम अखिलेश यादव जी के हर इस स्टेप का स्वागत करते हैं कि एक मजबूत विपक्ष के तौर पे उनको उपस्थिति दर्ज करानी चाहिए samajwadiparty के को आगे ले जाकर।
नहीं बताइए, आप कहाँ ठहरेंगे उत्तर प्रदेश में? ठीक नहीं तो आप कहाँ ठहरेंगे?
लेकिन जहां तक बात राष्ट्रीय पटल पे है तो बात बिल्कुल साफ दिख रही है।
जी जी
अभी संदीप भाई ने जिस तरीके से बात की, उनकी बातों में जितनी बेचैनी थी, जितनी घबराहट थी, जितनी बौखलाहट थी, वो इस बात की तरफ स्पष्ट इशारा करती है कि इनका मुकाबला अगर किसी से है पूरे देश के अंदर तो ना तो ये राहुल गांधी जी को गंभीरता से ले रहे हैं, ना ये अखिलेश यादव जी को गंभीरता से ले रहे हैं और ना किसी अन्य पार्टी को ले रहे हैं।
जी अच्छा, वो तो मुस्कुरा के बोल रहे थे, आप तो बेचैनी बता रहे हैं। ठीक है ठीक है जी ठीक ठीक है ठीक है
अगर इनको डर किसी पार्टी से लग रहा है तो ये सम्मानित जनता भी, आपके जो करोड़ों दर्शक देख रहे हैं उनको भी इस बात से एहसास हो गया होगा कि उनको अगर डर लगता है तो सिर्फ अरविंद केजरीवाल से लगता है, अगर डर लगता है तो आम आदमी पार्टी से लगता है।
ठीक ठीक है ठीक है ठीक है इमरान भाई, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
उसके पीछे रीजन है कि गुजरात से इनकी जमीन खिसकती जा रही है और रणनीतिक तौर पर अगर कोई भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करते हुए नजर आ रहा है, मोदी जी का मुकाबला करते हुए नजर आ रहा है, तो उस पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है, उस नेता का नाम अरविंद केजरीवाल है।
ठीक है ठीक ठीक
अच्छा, भ्रष्टाचार पे ज्ञान दे रहे थे, अब मैं संदीप भाई की थोड़ी सी बात कर लूं।
ठीक है इमरान भाई।
संदीप भाई बार बार अभी तक इन्होंने जिक्र किया कि ये घोटाला हो गया, वो घोटाला हो गया, एक घोटाले को ये कहीं पे प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं।
संतोष भाई, संतोष भाई, संतोष नाम है जी जी जल्दी बोलिए जी जी ठीक है
हम लोग तर्कों के साथ बात कर रहे हैं।
जी
कोर्ट में ई डी को बार बार फटकार लगाई जा रही है कि आप एविडेंसेस नहीं दे पा रहे हो, जो आरोप आपने खुद लगाए हैं उन आरोप आरोपों को आप सिद्ध नहीं कर पा रहे हो।
जी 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 ठीक ठीक
तो ये कह रहे हैं कोर्ट ने अभी तक बरी क्यों नहीं कर दिया।
जी
मैं इनसे यही कह रहा हूं कि धैर्य रखें। सी बी आई ने मुख्यमंत्री के दफ्तर पर छापा मारा था, क्लीन चिट मिल गई।
जी जी
सी बी आई ने मुख्य डिप्टी सी एम के दफ्तर पर और घर पर दोनों जगह छापे मारे थे आज से छह साल पहले, क्लीन चिट मिल गई।
ठीक है ठीक है
हमारे चालीस से ज्यादा विधायकों के ऊपर मुकदमे दर्ज किए गए, उनको जेल के अंदर डाला डाला गया, हमको क्लीन चिट मिली।
जी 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 जी
समय लगा, लेकिन हमने अपने आप को बाइज्जत बरी किया।
साबित कर दिया है। ठीक है
और ये पूरी देश की जनता देख रही है कि आपकी बौखलाहट है।
ठीक है ठीक है इमरान भाई जी
आप आज कोशिश क्या कर रहे हैं? आज कोशिश आम आदमी पार्टी, इनको पता है कि आम आदमी पार्टी के खिलाफ कोई आरोप नहीं मिलने वाले, इनके ऊपर कोई प्रमाण नहीं मिलने वाला है।
हम्म ठीक है, हो गया हो गया इमरान भाई हो गया जी
आज ये कोशिश क्या कर रहे हैं? ये कोशिश ये कर रहे हैं कि देश की जनता के बीच में एक परसेप्शन बना है कि सारी पार्टियां भ्रष्ट हैं और उसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे ज्यादा भ्रष्ट पार्टी है।
हम्म जी जी
ये परसेप्शन है जनता के बीच सारी पार्टियों का, इनकी पार्टी का।
अच्छा जी अच्छा
लेकिन ये आज जो भारतीय जनता पार्टी अपनी लठायत संस्थाओं के जरिए जो प्रयास कर रही है, उसके जरिए वो प्रयास ये कर रही है कि आम आदमी पार्टी के ऊपर झूठे मूठे इल्जाम लगाकर उसको भी अपनी कैटेगरी में खड़ा कर दिया जाए।
हम्म ठीक है ठीक है इमरान भाई हो गया जी ठीक है ठीक है, मैं दोबारा लेता हूँ आपकी बात।
आज ये कहना चाहते हैं जिस आम आदमी पार्टी को हम कट्टर ईमानदार और देशभक्त पार्टी समझते हैं, वो पार्टी भी हमारी तरह है।
ठीक है
भारतीय जनता पार्टी का प्रयास बस इतना है।
ठीक है ठीक है इमरान भाई जी ठीक ठीक ठीक
लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं, जितना इम्तिहान लेना है, जितनी परीक्षा लेनी है आम आदमी पार्टी की, आप बिल्कुल लीजिए। हम आपके हर एक इम्तिहान से पास होकर निकलेंगे।
ठीक है इमरान भाई ठीक है ठीक है
और जिस तरीके से पंजाब को फतेह किया अपनी ईमानदारी की राजनीति के बल पर, और आज पंजाब में काम कर रहे हैं, दिल्ली में काम कर रहे हैं, तरीके से गुजरात में आपको हराएंगे।
ठीक है हो गया ठीक है ठीक है हो गया हो, हो गया
और उसके बाद गुजरात के बाद दो हज़ार चौबीस में हम कमर कस के आ रहे हैं, पूरे देश में आपको चुनौती देने का काम करेंगे, पूरे देश को एक विकल्प देने का काम करेंगे।
ठीक ठीक है हो गया इमरान भाई हो गया।
हो गया हो गया।
रखी है, धीरज रखिए।
अभिमन्यु त्यागी जी हमारे साथ कांग्रेस जुड़े हुए हैं। अभिमन्यु भाई आपका बहुत स्वागत है, बहुत समय बाद आप इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। अभिमन्यु भाई एक चीज़ बताइए कि भारत जोड़ो यात्रा महत्वपूर्ण यात्रा, एक सौ पचास दिन की यात्रा, और देखा जा रहा है कि कांग्रेस कार्यकर्ताओं में उत्साह जगाने के लिए और केंद्र सरकार की जो नीतियां हैं उनके विरोध में ये यात्रा निकाली जा रही है। पर बीजेपी का कहना है कि भारत जोड़ो यात्रा नहीं बल्कि कांग्रेस जोड़ो यात्रा होनी चाहिए। बीजेपी लगातार इस यात्रा पर तंज कर रही है, क्या मानते हैं? और जिस तरह से उत्तर प्रदेश में अब संघर्ष की शुरुआत हो रही है, कांग्रेस पार्टी कहाँ स्थापित होती है?
सबसे पहले आपको और पैनल में मौजूद सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आजादी से पहले
ये क्या कहना है?
जब सारा देश कांग्रेस के बैनर तले अंग्रेजों भारत छोड़ो का आंदोलन छेड़े हुए थे, तो तब आर एस एस अंग्रेजों के साथ खड़ी थी। आज जब राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी चंद पूंजीपतियों की तरफ खड़ी हुई है।
जी।
जब देश में एक तरफ नफरत की बातें हो रही हैं तो राहुल गांधी जी कह रहे हैं कि देश को जोड़ो।
जी।
जब एक तरफ देश में भुखमरी पर बात नहीं हो रही है, जब देश में रोजगार पर बात नहीं हो रही है, जब देश में छुआछूत पर बात नहीं हो रही है, ऐसे वक्त में देश को जोड़ने की बात राहुल गांधी जी कर रहे हैं।
हम्म। जी। जी।
और भारतीय जनता पार्टी हमेशा से बंटवारे की बात करती है, तो वो इसलिए ही कह रही है कि भारत जोड़ो यात्रा से पहले इन्हें अलग अलग यात्राएं करनी चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और साथ में हम तो एक और बात कहना चाहते हैं, जिस तरह से महात्मा गांधी जी ने अकेले ही आंदोलन की शुरुआत करी, पांच पांडवों ने लाखों कौरवों की सेना के सामने लड़ाई लड़ने का प्रण लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
श्री रामचंद्र ने अपने भाई लक्ष्मण के साथ, सिर्फ महज दो लोग थे, उन्होंने रावण से टकरा गए।
तो आपके पास पांडव कौन है भाई? हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो जो अहंकार है, जो झूठ है,
हम्म।
उसका देखो नाश होना ही होना है।
अच्छा।
आखिरी में जीत सत्य की होनी है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी कब तक लोगों को गुमराह करेगी हिंदू मुसलमान भारत पाकिस्तान के नाम पर?
जी।
भारतीय जनता पार्टी को रोजगार देने की बात करनी पड़ेगी।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी को महंगाई किस तरह से खत्म करे इसके बारे में बात करनी पड़ेगी।
हम्म।
देश में लाखों गायों की मृत्यु लंपी वायरस से हो गई है, लेकिन ये चीते में लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
गन्ना किसानों का पेमेंट नहीं हुआ है। उत्तर प्रदेश में खुद इन्होंने चुनाव के वक्त कहा था कि जो ट्यूबवेल की बिजली है इनकी सरकार बनेगी तो मुफ्त होगी, लेकिन पैसा बहुत लिया जा रहा है, बहुत लूट मची है, चारों ओर लूट मची है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
घरेलू बिजली कनेक्शन महंगा हो गया है और लोगों का बिजली का खर्चा महंगा हो गया, राशन महंगा हो गया, डाटा महंगा हो गया, आटा महंगा हो गया, बच्चों की स्कूल की फीस महंगी हो गई, इलाज महंगा हो गया, ई एम आई महंगी हो गई और नौकरी घट गई, तनख्वाह बढ़ नहीं रही है।
हम्म। जी। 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 जी।
लेकिन सरकार सिर्फ हिंदू मुसलमान पर लोगों को गुमराह कर रही है, लेकिन अब लोग जाग गए और इनको निश्चित तौर पर सबक सिखाने जा रही है जनता।
जी। पर ये बताइए, सबक सिखाएंगे कैसे?
आपका तो प्रदेश में अध्यक्ष भी फाइनल नहीं हुआ अभी तक, राष्ट्रीय अध्यक्ष भी फाइनल नहीं हुआ है, उत्तर प्रदेश में छह महीने अध्यक्ष नहीं है।
वो अब हो जाएगा, अब चुनाव है, सत्रह अक्टूबर को चुनाव है राष्ट्रीय अध्यक्ष का और उन्नीस अक्टूबर को रिजल्ट सामने आ जाएगा।
हाँ,
आज उत्तर प्रदेश में प्रदेश डेलीगेट को बुलाया गया था।
अरे तो हम्म हम्म पर चुनाव तो अभिमन्यु भाई पास में है, निकाय चुनाव भी पास में है, नवंबर से में निकाय चुनाव होने वाले हैं, छह महीने से आपके प्रदेश अध्यक्ष नहीं है, कैसे सड़कों पे आप संघर्ष कर पाएंगे, कैसे लोगों को जो है अपना भरोसा रखा पाएंगे भाई?
अब सब लोग देखिए, तो ये तो रिजल्ट बताएगा। जो कार्यकर्ता है, जो नेता है पार्टी का, वो लगातार क्रियाशील तो है, वो अपना काम कर रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा
अब भारतीय जनता पार्टी ने जो कमर तोड़ दी आमजन की, गरीब की, वो जरूर इन्हें सबक सिखाएंगे।
अच्छा, ठीक है ठीक है। नितिन भाई, यहाँ बहुत बातें हुई और प्रसपा के प्रवक्ता इखलाक भाई ने बहुत बातें की, हमारी पार्टी ने बहुत बातें की। ये लोग बार बार ये क्यों कहते हैं भाई कि एसी से निकलते नहीं, एसी निकलते नहीं है? कहीं सुभाषपा वाले बोलते हैं, आज हमारी पार्टी वाले बारे बोलने लगे, देखते नहीं क्या ये लोग?
मुझे बड़ा इस बात को लेकर के जो लोग भी ये बात बोलते हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी के लोग हों या अन्य लोग हों, नहीं, ये शुरुआत वहीं से हुई है।
हाँ, मैं बात आपको सामने बता रहा हूँ जी, भारतीय जनता पार्टी वाले नहीं बोले अभी तक भाई। हम्म
उसके बाद में उनकी बात को ये लोग, उनकी बाल को कुछ लोग उछालने लगते हैं।
सुभाषपा तो आपके थे भाई, सुभाषपा वाले तो आप ही के थे, बाद में अलग हुए।
सुभाषपा वाले हमारे कभी नहीं थे ना, वो भारतीय जनता पार्टी की,
अच्छा, कभी नहीं थे, ये बात तो गलत है भाई। संघ में बिल्कुल गलवैयाँ मिला के बिल्कुल कवरेज की गई और प्रचार किया गया।
मैं बता रहा हूँ बिल्कुल बिल्कुल उस पर टिप्पणी खैर अभी नहीं करना।
जी जी
मैं चूंकि सुभाषपा के उस अध्यक्ष को मैं बिल्कुल सीरियस नहीं लेता हूँ, वो आज की डेट पे राजनीतिक मस्खरे बन गए हैं, बिल्कुल रूप से राजनीतिक मस्खरे हो गए, उनको कोई सीरियस नहीं लेता है।
हाँ, अच्छा, नहीं लेते हैं, अच्छा, मस्खरे हैं जी।
वो कब किसके लिए क्या बोलेंगे, और उनकी एक आदत है, वो उनको जो गले लगाता है वो कहते हैं कह कबीर कैसे निभे बेर केर को संग वे डोले रसापने उनके फाटे अंग।
हम्म अच्छा, हाँ
तो ये वो आज ही जैसे लोग ये उसी कैटेगरी में आते हैं कि इनको जो गले लगाएगा ये उसी को
हम्म तो जो हमारी पार्टी वाले किस कैटेगरी में आते हैं? चलो ठीक, वो वो तो मस्खरे हो गए, और जो हमारी पार्टी वाले कौन है भाई?
फाड़ने की कोशिश करेंगे।
ये भी तो बोल रहे हैं एस सी में रहते हैं।
नहीं नहीं, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ एक लाइन में कि जो लोग भी ये टिप्पणी करते हैं निश्चित रूप से उनके नेता झोपड़ियों में रहते होंगे, ई रिक्शा से या टेम्पू से चला करते होंगे।
हम्म हम्म हम्म
अगर ऐसा कोई नेता हो तो टिप्पणी करे, क्योंकि पर उपदेश कुशल बहुतेरे, एक कहावत है।
अच्छा जी।
तो अगर कोई व्यक्ति जब दूसरे पर टिप्पणी करे तो पहले खुद पर और अपने नेताओं को जरा देख लेना चाहिए कि वो कैसे रहते हैं, कैसे चलते हैं, उनकी सुरक्षा के क्या इंतजाम होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
हर चीज़ का एक प्रोटोकॉल होता है।
हम्म
आदरणीय अखिलेश यादव पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, samajwadiparty के राष्ट्रीय अध्यक्ष, मौजूदा नेता विरोधी दल हैं।
हाँ हाँ
तो अगर इस प्रोटोकॉल का कोई व्यक्ति ई रिक्शे से, बैटरी रिक्शा से, पैदल या टेम्पू से चल रहा हो तो उनको भी चलना चाहिए निश्चित रूप से।
हाँ हाँ हाँ
और उनकी सुरक्षा अगर इस तरीके से पैदल चलने से उनकी सुरक्षा की कोई गारंटी लेता है तो निश्चित रूप से कल से वो ये भी करने लगेंगे।
अच्छा हाँ हम्म तो आपको पता, आपको
आज घर से पैदल निकले तो देखिए पूरे प्रशासन की और पूरे देश की जो सरकार है उसकी चूलें हिल गई और उसने पूरी ताकत, पूरी प्रतिष्ठा सिर्फ और सिर्फ अखिलेश यादव को रोकने पे लगा दी।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। जी। बात ले रहा हूँ जी।
तो अब उन सब बातों की मैं चर्चा नहीं करना चाहता हूँ, चर्चा होनी चाहिए आज मूल मुद्दे की, जिसकी वजह से मैंने पहले भी कहा, कोई कह रहा है बहुत देर कर दी हुजूर आते आते बहुत गाने सुना रहे हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि हर चीज का एक वक्त होता है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि samajwadiparty एक राजनीतिक दल है और एक वैचारिक दल है।
हम्म। वक्त आ गया अब है। हम्म। हम्म।
कोई अब मैं क्या कहूँ, उस शब्द को इस्तेमाल नहीं करूँ, कोई आतंकवादी संगठन नहीं है कि, कि जैसे पिछली बार भी कोई कह रहा था कि वो बताते क्यों हैं और चल देना चाहिए।
नहीं, संज्ञा संज्ञा दे दीजिए। नहीं, संज्ञा दे दीजिए, दे दीजिए। हाँ, मैं मैं ही कह रहा मैं ही कह रहा था भाई, मैं ही कह रहा था, बताने क्यों है भाई, आज भी नहीं बताया भाई, आज भी नहीं बताया आपने।
तो हाँ सब मैं वही कह रहा हूँ कि, कि बताने की क्या जरूरत है। तो कोई ऐसा नहीं कि कोई आतंकवादी संगठन रात के अंधेरे में कि फोर्टी सेवन लेकर के विधानसभा में गोली चलाने जा रहे हैं।
जी। हम्म, आज भी बिना बताए गए थे भाई। हम्म। हम्म।
हम जिसको आवाज जताने जा रहे हैं, कम से कम जिसके कुंडी खटखटाने जा रहे हैं, उसके घर के मालिक को पता होना चाहिए कि कोई आ रहा है और उसको मालिक को अलर्ट रहना चाहिए बात सुनने के लिए।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, तो मालिक ने बताया नहीं, मालिक प्रशासन ने बताया।
तो आज सरकार मालिक है और विपक्ष फरियादी है।
अच्छा। अच्छा।
हम जनता का प्रतिनिधित्व फरियादी के रूप में कर रहे हैं और सरकार चूंकि मालिक के रूप में कर रही है, तो सरकार को पता होना चाहिए कि फरियादियों का एक प्रतिनिधिमंडल आ रहा है फरियाद लेकर के, तो मालिक को कम से कम स्वतंत्र रहना चाहिए।
जी। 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 हम्म। अच्छा।
आज मालिक इतना अहंकार में हो गया है, इतना अहंकार में हो गया है कि उसको कुछ नहीं दिखाई पड़ता है।
अच्छा। जी। हम्म।
और हो भी क्यों ना, क्योंकि अब वो भगवान की कैटेगरी में आ गया है, उसके मंदिर बनने लगे हैं।
हम्म। हाँ। अच्छा। अच्छा, मंदिर मतलब छेड़ दिया आपने।
अभी जैसे कि कह रहे थे, अब ये संघर्ष की बात है। अरे क्यों, आज ही आप मैं देख रहा हूं कि मौजूदा समय में आज का के जो मुख्यमंत्री हैं वो भगवान हो गए हैं, उनके मंदिर बन गए हैं।
अच्छा। हाँ, मंदिर बना हुआ है। जी। हाँ। हम्म।
तो लोकतंत्र में जो एक सेवक होता है, नहीं सेवक, मैं दिक्कत नहीं हो रही, मैं कहाँ कह रहा हूँ दिक्कत हो रही, मैं बता रहा हूँ जब एक सेवक होता है और सेवक जब भगवान बन जाता है तो निश्चित एक कहावत है कि प्रभुता पाई काई मदिनाही।
हम्म। तो आपको क्या दिक्कत हो रही है भाई? आपको क्या दिक्कत हो रही है? हम्म। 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 हम्म।
तो ये सब वो लोग हो गए हैं कि जो मदांध हो गए हैं।
अच्छा। अच्छा।
मदांत में आम आदमी इनको कीड़ा मकोड़ा नजर आने लगा है, गरीबों की कोई सुनवाई नहीं।
हाँ, तो पर नितिन भाई क्या मानते हैं, फरियाद से आप ये सही होंगे?
निश्चित रूप से हमारा यही फर्ज है।
अच्छा।
हम कोई आधिकारिक रूप से सिग्नेचरी अथॉरिटी तो है नहीं कि हमारे आदेश से सरकार में सदन में बिल पास होंगे।
जी।
मैं कह रहा हूं आज ओलावृष्टि हो रही, अभी लगातार सूखा हुआ, किसानों को राहत मिलनी चाहिए।
हाँ। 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 हाँ।
मुझे याद है जब आदरणीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार थी, ओलावृष्टि हुई, तत्काल दूसरे दिन घोषणा हुई कि एक सप्ताह के अंदर जिन किसानों की फसलें बर्बाद हुई है उनको मुआवजा मिल जाना चाहिए और जिसकी जितनी खेती थी उसके हिसाब से कोई पांच हजार, कोई चार हजार, कोई दस हजार रुपए की चेक सप्ताह भर के अंदर बनाने का काम समाजवादी ने किया था।
हम्म। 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 नितिन भाई, नितिन भाई, नितिन भाई ठीक है, ठीक है, पर ये बताइए नितिन भाई, पर ये चीज़ आई है, ये प्रसपा वाले बोल रहे थे कि भाई शिवपाल जी बोले हैं कि चिट्ठी नहीं लिखनी चाहिए थी, आप लोग दरार पाटने काम कर रहे हैं और ये लोग उस अब पाटना चाहते नहीं हैं, तो क्या मानते हैं, नहीं चाहना चाहते हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर व्यवस्था नहीं जुड़ेगी
आज आज ये जी मैंने इस बात पर मैंने कई बार कहा, क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात।
तो क्षमा कौन करे, बड़ा कौन है छोटा कौन है?
देखिए देखिए पद और कद दो तरीके के होते हैं।
अच्छा।
कद में आदरणीय अखिलेश यादव जी और पद में आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी।
हाँ। अच्छा।
शिवपाल सिंह यादव जी रिश्ते में चाचा थे, चाचा हैं, चाचा रहेंगे।
हाँ। हाँ। हम्म।
जब मिलेंगे, जहां मिलेंगे, उनका वो सम्मान सदैव बरकरार रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बात आती है राजनीतिक कद की, तो राजनीति में आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी शायद प्रवक्ता जी के उतने अच्छे संबंध न रहे हों जितने मेरे उनसे निजी संबंध रहे हैं, और कई बार उनसे चर्चा होती रही।
राजनीति की। हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ।
उन्होंने पहले भी कहा था कि मैंने आदरणीय अखिलेश यादव को अपना नेता मान लिया है, और सार्वजनिक मंच पे भी कहा, सार्वजनिक मंच में भी कहा कि मैंने अखिलेश यादव को नेता मान लिया है, उनके नेतृत्व में सरकार बननी चाहिए, चीजें निश्चित रूप से।
अच्छा। अब तो अगला वही बताएंगे। अच्छा। हम्म। हम्म।
और सरकार बनती तो उनका जो कद था उस कद के हिसाब से उनका सम्मान भी रहता, सम्मान भी रहता नहीं गौरव जी निश्चित रूप से।
अरे विपक्ष में भी तो आए हैं, एक सौ ग्यारह सीटें लेके आए हैं। हाँ।
अब चूंकि जब सरकार ही नहीं बनी है, अब सरकार में संघर्ष करना है और संघर्ष करने का वक्त नौजवानों के हाथ में होना चाहिए।
हाँ। हाँ। अच्छा।
आदरणीय या तो भाई शिवपाल जी को नेता विरोधी दल बनाने की बात कही थी उन्होंने
अरे प्रदेश अध्यक्ष बनाए तो है आदित्य यादव को भाई, वो तो नौजवान है।
जी,
आदित्य यादव को प्रदेश अध्यक्ष बनाए तो है, वो तो नौजवान है।
निश्चित रूप से। मैं शिवपाल सिंह जी की पार्टी की चर्चा नहीं कर रहा हूं, मैं अपना पक्ष रख रहा हूं।
अच्छा। हम्म।
समाजवादी जैसे सम्मान की बात बार बार आ रही थी, तो अब चूंकि विधान आदरणीय अखिलेश यादव जी नेता विरोधी दल हुए, संघर्ष वो करेंगे, आप विधायक हैं, आप भी बगल की कुर्सी में बैठेंगे, आपका सम्मान होगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन जब बार बार कोई छोटी सी बात हो जाए और कोई ये कहने लगे कि अरे मेरा सम्मान नहीं, मेरा सम्मान नहीं, और उठे फूफा की तरीके बार बार अगर इस तरीके से एक्शन होगा तो मजबूरी होती है।
अरे भाई। हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा।
तो ये तो कहा ही जा सकता है कि भैया ठीक है, अगर आपको हम यथोचित सम्मान नहीं दे पा रहे हैं, हम तो देने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि हम आपके कद और आपके पद के हिसाब से यथोचित सम्मान नहीं दे सकते
जी। जी। हम्म। हम्म। हाँ। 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 हाँ तो।
क्या सम्मान
हाँ।
तो
दिया, मैं तो पूछना चाहूंगा
हाँ।
आपको उचित,
गौरव भाई कि
जी।
आप
आप बताएं क्या
जी।
अपनी बात रख लीजिए।
सम्मान आखिर दिया था
जी।
निश्चित रूप से
हाँ।
बाईस में, क्या सम्मान दिया?
ये।
जब से सत्रह से आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब हटे थे, उनकी एक थी दिल में आशा थी भाई की वो samajwadiparty के साथ जाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
उन्होंने सबको जोड़ने का काम किया था जितने समाजवादी परिवार से हटे हुए लोग थे।
हाँ। हाँ।
आखिर क्या सम्मान दिया बाईस में samajwadiparty ने?
हाँ।
वो एक सीट पे मांगने, आदरणीय आदित्य यादव साहब को भी टिकट नहीं दिया samajwadiparty ने, और टिकट मांगे थे नहीं दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आखिर शिवपाल जी को कहीं ना कहीं कमजोर करने का काम samajwadiparty ने किया था।
हम्म।
और इन्होंने बात कही कि आदरणीय शिवपाल जी ने, जैसे उन्होंने
आज का आज का विषय शिवपाल जी नहीं है मेरे लिए,
हम्म।
कही नहीं, आपने जो बात कही, आपने जो बात कही कि वो
आज का विषय मेरे लिए शिवपाल जी नहीं है, शिवपाल जी मेरे लिए विषय नहीं है।
हम्म।
ऐसे नेता हैं, तो आप उन्हीं की हैसियत के बारे में भी बात कर चुके हैं इससे पहले डिबेट में आदरणीय
आ,
तो आप भी तो यादव को प्रदेश जाकर बनाए
शिवपाल सिंह यादव
मैं बिल्कुल
भाई,
है।
कह रहा हूं, मैं
आप भी तो यादव को प्रदेश जाकर
आ,
बिल्कुल कह रहा हूं
बनाए हैं।
आपके सब और केवल
कि मैं बिल्कुल आज भी कह रहा हूं, देखिए
जी।
आपके संबंध नहीं,
जहां
जी।
उत्तर प्रदेश के एक एक गरीब
जहां
हम्म।
नागरिक या जो भी नेता लोग हैं उनके संबंध शिवपाल जी से हैं,
मैं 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 प्रवक्ता
हम्म।
क्योंकि वो गरीब बिछड़ो और जितने भी लोग हैं उनके लिए काम करने काम
मैं प्रवक्ता सपा से प्रसपा से कहना चाहता हूं कि मैं
हम्म।
करते हैं।
आज फिर अगर इन्होंने इस बात को उकसाया
आज आपके संबंध आदरणीय अखिलेश
हम्म।
तो मैं फिर कह रहा हूं,
यादव साहब से कैसे हैं
हम्म।
मैं मैं फिर आज भी ये कह रहा हूं,
ये हमें बता दें आप। आपके संबंध कैसे हैं आदरणीय अखिलेश यादव साहब से हमें बता दें, कैसे संबंध है आपके?
हाँ। जी।
मैं संबंध दिखाने आया हूं, यहाँ पार्टी की डिबेट है, मैं भारतीय जनता पार्टी के,
तो आप दूसरे, आप हमारे आप हमारे नेता के बारे में कैसे कह सकते हैं प्रसपा
अरे प्रवक्ता है भाई, उनके संबंध तो अच्छे होंगे होंगे।
ये आपको जानकारी होनी
तो प्रवक्ता है,
शिवपाल जी के बारे में
चाहिए और मैं
संबंध
संबंध है?
मैं
अरे
अच्छे होंगे।
मैं बतौर प्रवक्ता बैठा हूं,
हमारे नेता ने नेता माना,
जी।
मैं बतौर प्रवक्ता बैठा हूं तो दिखाई पड़ रहा है।
हमारे नेता ने नेता माना और एक सीट पे भी माना।
जी।
ये भी इन्होंने कहा कि एक सीट पे भी मानने को तैयार हूं, सिर्फ और सिर्फ अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए।
हम्म। हाँ।
ठीक है, तो
क्या नहीं किया आपने?
हम्म।
फिर क्यों दूर हो गए,
क्या किया?
हम्म।
कब उनका स्टार प्रचारक बनाया?
फिर क्यों चले गए, क्यों?
जी।
कब स्टार प्रचारक बनाया? चुनाव के आखिरी में। और क्या रिजल्ट रहा
जी।
देखिए गौरव जी,
पूर्वांचल में, आप लोग के भी सामने है
जी।
गौरव जी देखिए,
और मीटिंग में नहीं
जी।
बार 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 ये लोग भारतीय जनता पार्टी की भाषा बोलते हैं,
बुलाया, मीटिंग में नहीं बुलाया।
जी।
अरे आपके खिलाफ जो बोले, मतलब आपकी पार्टी भारतीय
बार बार भारतीय जनता पार्टी की भाषा बोलते हैं। अगला आपकी बात हो गई, मुझे कहने दीजिए आपकी, क्योंकि आपने मेरी
नहीं तो
जनता पार्टी हो गई।
बात से ही छीन लिया, आपका नंबर आया भी नहीं था, फिर अब मुझे कह लेने दीजिए।
नहीं, अगला भाई, अगला भाई यदुकुल पुनर्जागरण क्यों बनाया भाई आप लोगों ने?
यदुकुल पुनर्जागरण मंच देखिए, हमने तमाम जो
निश्चित रूप से देखिए गौरव जी,
जी
उपेक्षित लोग हैं,
भारतीय जनता पार्टी,
हाँ हाँ
यादव समाज से हैं, वर्मा समाज से, अल्पसंख्यक
अब इखलाक भाई या तो पूरी कर लें या मुझे
हाँ जी बोलिए
समाज से,
कर लेने दिया जाए।
जी, हो गया,
उन सभी को जोड़ने का काम
निश्चित रूप से
वो बोलिए,
करके उनको हम सामाजिक न्याय दिलाएंगे।
देखिए, निश्चित रूप से निश्चित रूप से देखिए, बार बार आज का विषय दूसरा था, अब चूंकि डाइवर्जन दूसरी दिशा में जा रहा है, यही भारतीय जनता पार्टी चाहती है।
समय कम है, समय कम, बोलिए बोलिए। हाँ हम्म जल्दी जल्दी। हाँ
और हम जो बार बार शंका उत्पन्न की जाती है कि बात कहीं ना कहीं आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी भारतीय जनता पार्टी के हाथ का खिलौना बनते जा रहे हैं, जैसा
हाँ हाँ हम्म
अब देखिए,
वहां से फीड होती है और वही भाषा जब भारतीय
हम्म
और ये विरोधी
सपा प्रसपा के लोग बोलने
हाँ
हैं, ये चार बार के विरोधी हैं samajwadiparty, जो हरा
जाते हैं, निश्चित रूप से अब देखिए लगातार
हाँ
भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम कर रहे हैं।
निश्चित रूप से अब इखलाक भाई या तो कह
अच्छा
है, मैं तो कह रहा हूं कि आप लोग जिताने का काम
लेते हैं, अब
जी
कर रहे हैं
गलत बात है, ये गलत गलत
जी
samajwadiparty भारतीय जनता
तरीका है,
जी
पार्टी को।
गलत तरीका है,
आप हमारे नेता के बारे में कहेंगे कि वो भारतीय
जी ठीक
गलत मैं मैं बता रहा
जनता पार्टी की
है
हूं, आपको जवाब देने का मौका मिलेगा तो
कठपुतली हो रहे हैं,
ठीक ठीक
जवाब दे
आप
है ठीक है
दीजिएगा।
samajwadiparty भारतीय जनता पार्टी
गौरव जी
जी
सरकार बनने में सबसे बड़ा योगदान है,
गौरव जी ये बताइए,
जी
इस पे क्या कहेंगे आप?
भारतीय जनता पार्टी लगातार ये कहती है कि samajwadiparty परिवार को लेकर आगे चलती है, ठीक।
जी हम्म
आदरणीय अखिलेश यादव जी ने इस बार एक सूत्री कार्यक्रम चलाया कि कोई परिवारवाद का आरोप न लगा सके, कोई जातिवाद का आरोप न लगा सके, ठीक।
हाँ हम्म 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 देखिए मैं लेता हूँ जी
उन्होंने एक सीधा फंडा बनाया, संघर्षशील लोगों को टिकट दिया और परिवार के लोगों को लगातार उन्होंने कहा कि जब सरकार बनेगी और एक व्यक्ति सम्मानित जगह पे होगा तो सबका सम्मान अपने आप होगा।
जी हाँ हाँ हम्म
इसलिए अब आप कह रहे हैं आदित्य यादव जी को टिकट क्यों नहीं दी, ठीक, ए, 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 मैं योग्यता की बात नहीं कर रहा हूं।
योग्य नहीं है क्या भाई? योग्य नहीं है क्या?
तो अब प्रसपा और बार बार यह कहते हैं सम्मान, एक तरफ आप अपने दल की बात करते हैं अलग, एक तरफ samajwadiparty से सम्मान क्यों चाहते हैं?
हाँ हम्म
अब अगर आपकी आ, आप आपका दल है आ,
नहीं, हम नहीं चाहते आप सम्मान, हमने मना कर दिया नहीं चाहिए सम्मान,
जी
नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, मैं कहां करूं
हमने तो पहले मना। तो आपके नेता क्यों चिट्ठी लिखते हैं हमारे नेता के लिए विधानसभा में, विधान अध्यक्ष को, इसका
जी बहुत बड़ा दिल, बड़ा
इसकी टिप्पणी
जवाब दीजिए, क्यों
दिल दिखा रहा है,
करने की, ये टिप्पणी ना मैं जवाब दूंगा ना,
लिखते हैं चिट्ठी?
ब, बड़ा दिल है भाई,
क्योंकि वो चाचा और
नहीं
बड़ा दिल दिखाया है।
भतीजे व्यक्तिगत रूप से
क्यों भाई,
हाँ
हैं, वो उनके पर्सनल।
हमारे नेता ने हमेशा आदरणीय अखिलेश यादव को सम्मान किया, उनके पास रहे अपने बेटे से ज्यादा प्यार आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब ने आदरणीय अखिलेश यादव साहब को दिया।
सही बात है भाई, सही बात है, सही बात है। हम्म ठीक है ठीक है जी
और अखिलेश यादव साहब ने क्या किया?
आदरणीय अखिलेश यादव जी का ऐसा बड़ा व्यक्तित्व,
देखिए, हमारे नेता ने
जी
उन्होंने भाजपा के तमाम नेताओं को भी
हमेशा सम्मान करना सिखाया है। हमारे
जी ठीक है ठीक है, हो गया हो गया।
सम्मान देने का काम किया है, वो अंग्रेज को भी सम्मान, जो वरिष्ठ है, अगर उन्होंने ये कह दिया कि शिवपाल सिंह यादव जी वरिष्ठ विधायक हैं
जी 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 जी
अब याद आ रहा है,
तो उनकी कुर्सी
जी जी
अब याद आ रहा है, यही अगर बाईस में याद आ जाता तो आप
हाँ
तो भारतीय जनता पार्टी को याद आ गया था क्या?
आज सत्ता में होते और, और आप लोग सरकार में आते
भारतीय जनता पार्टी ने इसी वजह से यही बुलवाने के लिए कोठी देती है क्या?
अरे बीजेपी को लेके क्यों आ रहे हैं भाई आप लोग बीच में?
हैं।
भारतीय जनता पार्टी आपको कोठी इसलिए अलाट करती है कि आप samajwadiparty के खिलाफ लगातार टिप्पणी करते रहें, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने आपको कोठी दी थी।
हम्म जी जी जी
अगर भारतीय
ये तो
कौन सी कोठी मिल गई भाई?
जनता पार्टी से की बनती थी
अब हमारी एक दल है, हमको एक कार्यालय मिला तो इसमें भारतीय जनता पार्टी ने दिया।
ना, इस, इसीलिए दिया था क्या कि आप
आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब विधायक
जी
samajwadiparty के ऊपर उंगली उठाते रहे?
बने तो भारतीय जनता पार्टी ने बनाया।
जी जी
निश्चित रूप से
आदरणीय शिवपाल सिंह यादव कोई बयान दे रहे, भारतीय जनता पार्टी ने कहा उसको देने के लिए।
जी
अरे भैया, परिवारवाद, परिवार
शिवपाल सिंह यादव जी को samajwadiparty ने विधायक बनाया।
जी हम्म
अब मैं अब कह रहा हूं कि आज मैं चैलेंज करता हूं,
samajwadiparty को
जी
आज मैं चैलेंज करता हूं,
शिवपाल सिंह यादव साहब ने बनाया,
हम्म
अच्छा चलिए मैं चैलेंज करता हूं, भारतीय
आ,
हाँ
जनता पार्टी पीछे
samajwadiparty को शिवपाल साहब ने बनाया।
हाँ जी जी
मैं तो ये कहता हूं, आप मानते हैं इस बात को?
बिल्कुल नहीं मानता हूं,
जी जी
नहीं मानते?
बिल्कुल नहीं मानता हूं।
ठीक
क्या वो
अगर शिवपाल सिंह यादव, मैं फिर कह रहा हूं कि आज मैं चैलेंज कर रहा हूं आपके माध्यम से, टीवी की चैनल के माध्यम से, कि यदि वो उनकी इतनी निजी हैसियत है तो लोकसभा में
बार बार जी जी ठीक हाँ
ये देखिए, फिर
स्वयं चुनाव जीत कर आ जाएं।
ले
मैं फिर कह, मैं कह
हैसियत की बात करें,
भाई फिर ऐसे की बात
रहा हूं
फिर
करने लगे।
आप आप उकसाओगे तो कहेंगे, मैं कह रहा हूँ samajwadiparty को उन्होंने बनाया, उन्होंने बनाया, नेताजी ने
की बात फिर हैसियत की बात अरे तो क्या समाजवादियों ऐसे ऐसे बोलेंगे किसी की हैसियत के बारे में?
जी
बनाया, आदरणीय अखिलेश जी
कैसे आप हमारे नेता की हैसियत के बारे में बोलेंगे भाई?
जी
बिल्कुल कहेंगे भाई।
कैसे? अभी आपके व्यक्तिगत संबंध बहुत
आप क्यों उन्होंने उन्होंने samajwadiparty बनाई?
ठीक है, बात लेता हूँ।
अच्छे थे और अभी आप कह रहे हैं हैसियत,
बिल्कुल बिल्कुल हैसियत अलग होती है,
जी जी
यही क्या सिखा रही नई samajwadiparty?
संबंध अलग होता है,
जी
देखिए गौरव भाई, यही
यही होता है।
जी
मैं ये पूछना चाहता हूं कि
नई समाजवादी है,
जी
अगर मैं फिर
लोगों की हैसियत के बारे में समाजवादी बताएगी,
जी
प्रवक्ता ये बताएंगे samajwadiparty को उन्होंने बनाया,
लोगों का सम्मान।
जी
ये ये बताएंगे।
मैं बता रहा हूं, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब ने, आजम
जी
नहीं बनाया, नहीं बनाया।
खान साहब ने, बेनी प्रसाद वर्मा ने, स्वर्गीय बेनी प्रसाद वर्मा ने,
जी
नेताजी के नेतृत्व में सबने,
स्वर्गीय भगवती सिंह ने, नेताजी के
ठीक है
ये सब कार्यकर्ता है, सब
नेतृत्व में।
जी ठीक है
कार्यकर्ता है, नेताजी के नेतृत्व में सारे लोगों ने काम किया।
देखिए आज हैसियत की बात हो गई। दो हज़ार गौरव भाई दो हज़ार बारह की पार्टी क्या samajwadiparty?
जी हो गया हो गया
निश्चित रूप से
दो हज़ार बारह की पार्टी है क्या?
जी
जब से राष्ट्रीय अध्यक्ष बने इनके नेता, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, हमारे नेता ने कहा है, सिखाया है।
जी जी जी
दो हज़ार बारह के बाद से क्या हुई samajwadiparty, आप बताइए?
जी
एक बार भी क्या सत्ता में आई जनता की बातों को लेके?
जी
नहीं आई। उससे पहले लगातार दो तीन बार सत्ता में रही है।
जी जी ठीक है ठीक
कौन नेता थे उस वक्त? आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब थे, आदरणीय आजम खान साहब थे,
शिवपाल सिंह यादव नेता
ठीक है
स्वर्गीय बेनी बेनी
नहीं थे कभी।
ठीक है ठीक है
प्रसाद वर्मा थे, भगवती सिंह थे, स्वर्गीय आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी के नेतृत्व में।
मैं
ठीक है
मैं हमेशा से कहते आया हूं।
लगातार कहता हूं कि ये सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के उकसावे पे काम करते हैं और आज की डिबेट को भारतीय जनता पार्टी को जवाब देने की बजाय लगातार चाहे ओम प्रकाश राजभर हो, शिवपाल सिंह यादव हो, ये लोग आदरणीय अखिलेश यादव घेरने का काम कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है ठीक चलो चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो आपका कहना है भाजपा के दो प्रवक्ता बैठे हैं आज, तो आपका कहना क्या है नितिन भाई?
ये निश्चित रूप से जाहिर हो गया कि ये सब भारतीय जनता पार्टी के पिछलग्गू हो गए हैं।
आपका कहना क्या भाजपा के दो प्रवक्ता बैठे मेरे पास, संतोष भाई भी, अखलाक भाई भी है।
नहीं, एक लाख भाई है तो संतोष भाई की बात नहीं करूं, मैं तो सिर्फ एक बात कर रहा हूं कि जैसा कि हमारे नेता ने कहा वो बात आज चरित्रार्थ हो रही है कि सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये ओम प्रकाश राजभर जैसे लोग और प्रसपा के जैसे लोग ये लगातार
हम्म ठीक है ठीक है, इमरान भाई आपकी बात लेता हूँ। जी जी
एक मिनट गौरव भाई, एक मिनट
हमारे नेता को
जी
चाहिए,
घेरने का काम कर रहे हैं।
जी ठीक है, समय कम है भाई, समय सम, ठीक है ठीक है, समय समझ जल्दी
इससे जाहिर हो रहा है कि ये भारतीय जनता पार्टी के पिछलग्गू हो चुके और समाजवादी विचारधारा से भटक गए।
एक एक मिनट में जवाब दूंगा।
जल्दी बोलिए जल्दी बोलिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कहा अखिलेश यादव साहब को समाजवादी पार्टी को परिवारवाद खत्म कर दिया, इन्होंने खत्म कर दिया।
हाँ हाँ
क्या परिवारवाद से जो लोग जीत लड़के आते थे उनको जनता जिताती थी ना, तो जनता अगर जिता रही तो आपने कैसे खत्म कर दिया?
हम्म जी
चार चार चुनाव samajwadiparty हार गई है।
हम्म
कौन समाज भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचा रहा है, ये तो जनता के सामने है और इसका स्वरूप भी है कि आप सत्ता से बाहर हैं।
जी
तो ये
जी ठीक है,
तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि
हमारे नेता को ना बताने
जी जी
शिवपाल जी यादव आए थे तो क्यों नहीं भी सत्ता में आ गए इनके उनके नेतृत्व में?
समाज शिवपाल सिंह यादव साहब आए थे, आप पूर्वांचल में उनको स्टार प्रचारक बनाया गया।
ठीक है जी
samajwadiparty की नाक दोबारा फिर अगर बचाने का काम किसी ने किया तो शिवपाल सिंह यादव साहब ने किया है।
ठीक है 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 ठीक
फिरोजाबाद क्यों हार गए थे लोकसभा, और खुद क्यों हार गए थे फिरोजाबाद लोकसभा?
जी ठीक है ठीक है, हो गया। संतोष भाई, भाई यहाँ पर प्रवक्ता samajwadiparty बोल रहा है कि प्रसपा वाले आपके पिछलग्गू हैं, आपके हिसाब से काम करते हैं और कहते हैं कि बीजेपी केवल झूठ बोलती है और पूरी लोकतंत्र खत्म करके रखा है, हमारे प्रदर्शन से डर गई। डर गए क्या आप इनके प्रदर्शन से भाई?
गौरव भाई, पहले तो मैं बार बार एक चीज कहता हूँ, ये ये पारिवारिक झगड़े इनके
जी जी
जैसे रगों में दौड़ता है ये सड़क पे कभी भी कहीं भी
हाँ
संतोष का तो जवाब ही देने का मौका नहीं मिला,
परिवार के झगड़े को, मैं उस पर नहीं जाऊंगा।
जी
दो तीन मुद्दों को बहुत नितेंद्र भाई ने बहुत बढ़िया बात कही है, मैं उसका जवाब दे दूं।
आज अखलाक भाई ले गए पूरा समय।
जी।
नितेंद्र भाई ने कहा कि बीजेपी शिवपाल सिंह यादव की पार्टी पे मेहरबान हो गई है और आ, उनको कार्यालय दे दिया, पता नहीं क्या क्या आरोप लगाए, मैं आ, सुन रहा था, कुछ बातें कट रही थी।
अच्छा। हाँ जी
लेकिन एक बात बताइए, भारतीय जनता पार्टी अब रा, राजनीतिक शिष्टाचार, चाहे वो कोई भी राजनीतिक दल हो, चाहे कितना भी हमारा घोर विरोधी हो, हमने अपनी राजनीतिक शिष्टाचार आपको भूलना नहीं चाहिए।
जी जी। हाँ। हाँ। हाँ।
लाख विरोध हो, लाख कुछ भी हो, लेकिन हमारे देश के मुख्य, हमारे प्रदेश के नेता, हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ ने आप आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष के घर जाकर के माननीय मुलायम सिंह यादव का समाचार पूछा, और एक बार नहीं, जब जब महसूस हुआ उनका स्वास्थ्य खराब हुआ, हम उनको सम्मान देने गए, उनके घर पे गए।
हाँ। हाँ। हम्म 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 हम्म
देखिए, हमारा मतभेद हो सकता है, राजनीतिक लड़ाई हो सकती है, लेकिन हम कहीं किसी के साथ राजनीतिक शिष्टाचार कभी नहीं भूलते।
हम्म हम्म। अच्छा, इमरान भाई सुन रहे हैं आप?
हमने अपने राजनीतिक शिष्टाचार का पालन किया। रही बात, मैं बार बार ये कहता हूँ गौरव जी कि मैं सही समाजवादी, हमसे कोई पूछेगा तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते अगर सच्चा समाजवादी कोई बोलेगा कि samajwadiparty का कोई नेता हो मुलायम सिंह के बाद, उसके साथ अगर डिबेट करने की बात आए, हम ये नहीं कहते कि हमारी विचारधारा और शिवपाल जी की विचारधारा एक है, लेकिन अगर अखिलेश जी के पास, मुलायम सिंह के बाद कोई सच्चा उत्तराधिकारी था samajwadiparty का, तो वो शिवपाल सिंह यादव थे।
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। क्या बात है, क्या बात है, लीजिए।
हमारे कोई नहीं। देखिए, हमारे पास जो आएगा, हमारी विचारधारा से जो जुड़ेगा, उसका स्वागत है।
अच्छा।
और राजनीति में मैं बार बार ये कहता हूं गौरव जी, जिस दिन राजनीति में शिष्टाचार खत्म हो जाएगी, उस दिन भारत उस, उस दिन भारत से जो ये भारत का खूबसूरत लोकतंत्र है, जो राजनीतिक दल जो संविधान और अपनी व्यवस्था से जो सब खत्म हो जाएगा।
हम्म। ठीक है जी। हम्म। जी ठीक है जी
मैं मैं नितेंद्र भाई से ये कहूंगा कि देखिए, मैं तो जब से आपसे डिबेट होता है नितेंद्र भाई, हमेशा कहता हूं आप एक बहुत अच्छे समाजवादी के कार्यकर्ता है, प्रवक्ता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप ये स्वीकार करिए, आप भले चैनल पे ना बोले, लेकिन आप यह मानिए कि आपके नेता और नेतृत्व में मुलायम सिंह और शिवपाल सिंह वाली क्षमता है ही नहीं, वो नहीं डिफेंड कर पाएंगे।
जी। हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म। लीजिए।
और आप बताइए गौरव जी, जहां आम आदमी पार्टी कहती है इनके नेता ए सी से नहीं निकलते हैं, इनके पार्टी के नेता उनके ऊपर आरोप लगा रहे हैं, कांग्रेस के लोग चले हैं देश जोड़ने की, देश बांटने, वो तो ईश्वर जाने।
अच्छा, जवाब ले लेते नितिन भाई से जी। हाँ। हाँ। हाँ।
अब यह बताइए, इतने मतभेद के बाद एक महाठगबंधन बना करके और नरेंद्र मोदी को दो हज़ार चौबीस में कौन से रोड मैप पे किस मुद्दे पे घेरना चाहेंगे?
हाँ। हाँ। ठीक है जी जी। ठीक
गौरव जी, देश को गुमराह करने के लोग बंद, देश की देश की
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है संतोष भाई, समय कम है।
देश की बेरोजगारी, देश की महंगाई के बारे में चर्चा आप करना चाहते हैं तो स्वागत है, लेकिन वो अभी समझ पाएगा।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
देखिए, दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस तक इन लोगों का एक ही मुद्दा और उस, उस मुद्दे पे ये चिल्लाते रह गए।
इमरान भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं भाई आपके लिए। जी
डाटा किसी के पास नहीं है कि महंगाई कितनी बढ़ी, डाटा किसी के पास नहीं है कि बेरोजगारी कितनी बढ़ी, लेकिन ये लोग उसी मुद्दे को अब चौदह से लेकर बाईस तक चिल्लाते रहे, लेकिन देश की और प्रदेश की जनता ने इनको जवाब दिया।
अगली बार ठीक है जी, ठीक है,
अब कुछ बचा नहीं है। गौरव जी, मैं यही कहूंगा इन लोगों को कि आप देश के हित में आइए, आप समय बर्बाद मत करिए, सड़कें सड़कों पे आंदोलन करके लोगों को परेशान मत करिए।
ठीक है जी, समय कम है, समय कम है जी। अच्छा
आपका ये रवैया कहीं ना कहीं आपकी मानसिकता को दर्शाता है।
देश के हित में आइए, चार सौ परसेंट छात्रों की फीस बढ़ाइए।
ठीक है, ठीक है,
संतोष भाई,
सड़कें जाम हो रही हैं, सड़कें पे लोगों को
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
देश हित में आइए, चार सौ
परेशानी हो
ठीक है, हो गया, हो गया,
परसेंट
रही है,
हो गया संत
छात्रों की फीस बढ़ाइए,
कृपया आप उस पर ध्यान दीजिए।
भाई, हो गया, हो गया, हो गया।
खाने पीने पे जी एस टी बढ़ाइए, बेरोजगारी बढ़ाइए, महंगाई बढ़ाइए, सब बढ़ाइए।
इमरान भाई अपनी बात पूरी करिए भाई, बोलिए, काफी देर से बैठे हुए हैं, बोलिए इमरान भाई, बोलिए, बोलिए इमरान भाई, बोलिए
देखिए गौरव भाई, अभी हम लोग देख रहे थे कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश की जनता का बहुमूल्य समय, बहुमूल्य ऊर्जा एक परिवार की लड़ाई में खर्च हो रही और इसी ने उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नुकसान किया।
जी। जी जी
ये जो लड़ाई रही है, एक परिवार के अंदर की लड़ाई, उसने आज प्रमुख विपक्षी पार्टी को इतना कमजोर कर दिया कि देश, उत्तर प्रदेश की जनता को दोबारा से एक नाकाम सरकार को झेलना पड़ रहा है, एक आताताई सरकार को झेलना पड़ रहा है।
अच्छा जी, हम्म अच्छा।
और जहां तक अभी संदीप भाई बात कर रहे थे कि केंद्र में ये लोग कैसे लड़ेंगे, क्या करेंगे, तो मैं बता दूं आपको दो हज़ार चौदह में आप तमाम पार्टियों के गठबंधन के साथ आए थे और एक फेक गुजरात मॉडल लेकर आए थे जिसमें सब कुछ फर्जी था।
हाँ जी जी
लेकिन आप याद करिए कि इस बार दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव होगा दस साल बाद, उसमें दिल्ली मॉडल का मुकाबला होगा आपके उस फेक गुजरात मॉडल के साथ।
हम्म अच्छा।
तो आप परेशान ना होइए, आम आदमी पार्टी काफी है आपसे लड़ने के लिए, आपकी चुनौतियों को स्वीकार करने के लिए।
हम्म हम्म
इसी पार्टी को चार आदमी पार्टी आप बोलते थे कुछ दिन पहले तक, जब हम लोगों ने पार्टी बनाई थी और पहली बार दिल्ली में सरकार बनाई थी, तब चार आदमी पार्टी आपके नेता हमको कहते थे।
जी हम्म हम्म
और आज क्या है, आज चौथे राज्य में हम लोग पहुंच रहे हैं। तीन राज्यों में हमारा पदार्पण हो चुका है, दो राज्यों में हम सरकार बना चुके हैं।
जी
लगभग हर राज्य में कोई ना कोई जनप्रतिनिधि किसी ना किसी रूप में आम आदमी पार्टी को रिप्रेजेंट करने का काम कर रहा है किसी ना किसी निकाय में।
हम्म हम्म
तो आम आदमी पार्टी आज पूरे देश के अंदर फैलती जा रही है, पूरे देश के अंदर आम आदमी पार्टी ने अपना संगठन बनाने का काम किया है और अब संगठन को मजबूत करने का काम हम करेंगे, क्योंकि आम आदमी पार्टी ना तो परिवारवाद की जकड़न में है, ना तो जातिवाद के जकड़न में है, ना तो धर्म की राजनीति के जकड़न में है।
ठीक जी ठीक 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 है ठीक है ठीक ठीक
आम आदमी पार्टी आम आदमी के हक और हुकूक के लिए संघर्ष करने वाली पार्टी है, आम आदमी के लिए काम करने वाली पार्टी है, कट्टर ईमानदार और कट्टर देशभक्तों की पार्टी है।
ठीक है ठीक ठीक
इसलिए आज हम पूरे देश में फैलते जा रहे हैं।
जी
तो दो हज़ार चौबीस में ध्यान रखिएगा, इन सब झगड़ों को मत देखिए, आप इन्हीं में उलझाना चाहते हैं, आप इनमें हमको गिनना चाहते हैं।
जी ठीक है जी जी
आम आदमी पार्टी कांग्रेस, सपा, बसपा और नीतीश कुमार वाली पार्टी नहीं, आम आदमी पार्टी अलग कलेवर की पार्टी है जो दो हज़ार चौबीस में आपको बताए कि गुजरात में आपको बताने जा रहे हैं।
ठीक ठीक है ठीक ठीक है ठीक है। अभिमन्यु भाई समय थोड़ा कम रहा, अभिमन्यु भाई क्या बेहतर है?
क्या गठबंधन की सरकार बनेगी तो अपना समर्थन देंगे क्या राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनने के लिए, ममता बनर्जी को प्रधानमंत्री, नीतीश कुमार को मंत्री देने, जरा पूछिए।
अभिमन्यु भाई क्या रणनीति रहने वाली है आगे वाले समय में?
सामने आ चुका है कि जनता परेशान है, किसान परेशान है, मध्य वर्ग परेशान है, छोटा दुकानदार परेशान है।
जी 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 जी
और ये जो तानाशाही सरकार है, जो नौकरी के नाम पर अग्निवीरों की भर्ती की बात करती है, जो देश की जी डी पी जो गर्त में जा रही है, लेकिन अंबानी अडानी की पूंजी और संपत्ति लगातार बढ़ती जा रही है।
जी जी, जी
हम तो हमारी दो का इनका सिद्धांत है, जनता इनको निश्चित तौर पर उखाड़ फेंकेगी और इनका दम तोड़ देगी अब की बात।
जी, ठीक ठीक है, ठीक है। आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर जो धरातली संघर्ष है उसकी शुरुआत आज samajwadiparty के द्वारा की गई, धरना दिया गया। हालांकि प्रशासन का कहना है कि धरना बिना अनुमति दिया गया था और ये गलत है। शासन का कहना भी है और साथ में मुख्यमंत्री ने भी कहा है कि samajwadiparty के लोगों से ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद करेंगे क्योंकि जो नियम कायदे को मानने वाले नहीं है। फिलहाल उत्तर प्रदेश में चुनाव की सरगर्मियों के चलते एक प्रकार से एक बात तो स्पष्ट हो चुकी है कि जो चौबीस का चुनाव होगा या निक, जो निकाय चुनाव होगा, ये बेहतर स्थिति में वाला होने वाला, चुनौती वाला होने वाला है। क्योंकि आम आदमी पार्टी की बात करें, चाहे सपा की बात करें और चाहे प्रसपा की बात करें और चाहे कांग्रेस की बात करें, सभी लोग कमर कसकर यहाँ पर अपनी रणनीति बनाने लगे हुए हैं। आने वाले समय में वही भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौती पेश करेगा जो बेहतर धरातल संघर्ष करेगा और जो जनता को नजर आएगी। जनता उन्हीं को वोट देती है जो जनता के लिए संघर्ष करते नजर आते हैं। ट्वीट की राजनीति और बयानों की राजनीति अब उत्तर प्रदेश में इतर है और अगर आपको वास्तव में सत्ता तक पहुंचना है, वास्तव में कुछ परिणाम अपने लिए बेहतर लाने हैं, तो आपको धरातली संघर्ष करना होगा, क्योंकि इसी संघर्ष के मुताबिक कई पार्टियां सत्ता में आई भी है और सत्ता से गई भी है। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच।